हेलो फ्रेंड्स, इशांच हार्ट हेल्थ में आपका स्वागत है जहां अमारा फोकस प्रिवेंटिव हेल्थ केर पे होता है मेरा नाम है सिधारत पाध्या और मैं एक सर्टिफाइड नूट्रिशनिस्ट हूँ आज के विडियो में हम बात करने वाले हैं मील उप्शन्स फॉर लंच की ये सारे मील उप्शन्स बहुत सिंपल उप्शन्स होंगे जो आप घर पे आसानी से बना सकते हैं ये हेल्दी होंगे, टेस्टी होंगे और सात्विक भी होंगे सो चलिए पहली मील उप्शन को देखते हैं सो पहले मील उप्शन में सबसे पहले शुरुबात करिए इस सलाथ से सो ये सलाथ जो है, इसमें आप देखिए खीरा, गाजर, टमाटर, बीट रूट सब अवेलेबल है इसके उपर थोड़ा सा नीबू का रस छिड़क दें तो और अच्छा हो जाएगा ये सलाथ खाने के 15 से 20 मिनट बाद अपनी कुग मील चालू करें जैसे हम यहाँ देख सकते हैं, इस कुग मील में अरहर की दाल है सेमी ब्राउन राइस है, भिंडी की सबजी है और आम का अचार है बेसिकली सिंपल सा घर का खाना एक बाद ध्यान रखें कि यह अरहर की दाल और चावल बनाने के लिए कुकर का इस्तमाल नहीं हुआ है प्रेशर कुकर के इस्तमाल करने से दाल और चावल के निउट्रियंट्स बहुत बूरी तरह नश्ट हो जाते हैं अब चलते हैं दूसरी मील में दूसरी मील के शुरुवात भी हम इस तरीकी के सलाथ से करेंगे जो बता चुके हैं अब इस meal में cooked food में हम सबसे पहले यलो मूंग दाल ले रहे हैं उसके साथ आलू गोबी की सबजी है जवार की रोटी है बहुत बड़ी रोटी है ये size में एक बड़ी जवार की रोटी है और मिर्ची का अचार है अगर आप देखेंगे हर meal में थोड़ा बहुत अचार हम इस्तमाल कर रहे हैं जिससे हमारे को healthy bacteria मिल पाएं body में और इसमें भी डाल बनाने के लिए कोई cooker का इस्तमाल नहीं किया गया है अब चलें simple तीसरी meal पे तीसरी meal में again हम सालाथ से शुरुआत करते हैं और simple meal है ये छोले चावल खाएं आम के अचार के साथ simple छोले चावल nutrition प्रोवाइड कर देगा और आम का अचार healthy bacteria आज की final meal देखें अब हम again हम salad से शुरुआत करेंगे इस meal में हम cooked सबजी में गाजर मिटर की सबजी खा रहे हैं बाजरे की बड़ी रोटी है अरहर की दाल है और आम का अचार है again ये बात ध्यान रखें कि पूरे खाने बनाने में pressure cooker का बिल्कुल इस्तमाल नहीं किया गया है so अगर आप देखें ये बहुत simple meals है ये simple meals अगर आप अपने lunch में include करेंगे जो कि बनाने में भी आसान है खाने में बहुत ही tasty है so अगर आप देखें ये simple घर का खाना खा लेने से आपको healthy nutrition भी मिलेगा और खाना tasty भी रहेगा अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो kindly like and share करें और subscribe करें चैनल को thanks a lot for watching this video